कॉल की सदस्या जाने के बाद कॉंग्रस पार्टी की बैठा को रही है मौश्मी क्या निकल कर आ रहा है क्या कानूनी रूप से लड़ेंगे क्या तेजी दिखाएंगे हाई कोड जाने में देखें अंजना ये फैसला मुझे लगता है सबसे बड़ा फैसला है और निर्नायक फैसला होगा 2024 के नतीजें पर इसका असर होगा और यही वज़ा है कि आप कॉंग्रेस 360 डिग्रीज हम आपको दिखाता है कि किस तरह से कॉंग्रेस में तीन पैटालिस पर एक प्रेसवारता होने वाली है और कुल मिलाके बिसात बिज गई है किसी और भी यह फैसला जा सकता है एक तरफ क्या राहुल गांदी सहानुबूती बटोर पाते हैं और क्या वो वाकई में एक बड़े हीरो की तरह उभरते हैं कॉंग्रेस पार्टी और विपक्षी दलों के लिए यह है और क्या दूसरा जोकिम जो होगा या दूसरा नतीज़ा इसका यह हो सकता है कि बीजेपी इसको बुना लेती है और राहुल गांदी स बाएंगे उतना जादा वो भरके आएंगे इतिहास इस बात का गवाह है तो इस प्रकार से जो मैं कहूंगी ओची राजनीती पर भाजपा उतर आई है कि बाजपा एक तरफ से एक ऐसे सेंटेंस को जिसको एक ऐसे बयान को जो की बेरोजगारी के संदर्ब में दिया गया देश में जो उभरता हुआ ब्रस्टा चाहरे उसके संदर्ब में जो बयान दिया गया था उसको इस प्रकार से OBC के बारे में बना दिया गया तो यह मैं कहूंगी ओची राजनीती है लोग समझ रहे हैं और लोग बार बार जो पूरा अफ्तारी है राहूल गांधी के घर पर प्रियांका गांधी पहुंची है और बताया जा रहा है कि सोनिया गांधी राहूल गांधी प्रियांका सब उस बैटक में शामिल होंगे जिसमें आगे की इस पर स्ट्राटीजी तैयार होगी मौश्मी मैं लॉट रही हूं आपके पास अब सॉलिसिटे जेनरल साब दो वकीलों की पार्टी है क्या वो स्ट्राटीजी अपना सकते हैं तREE चार प्रषम है क्या रहूल गांधी की सदस्क्राच को बरकरार रखने का कोई विकल्ब है अब उनके पास सवाल नमबर एक सवाल नमबर् 2 क्या वो अब सेशन स्कोर्ट जाएंगे या हाई कोर्ट जा सकत इस मामले में रहूल गांदी स्वयम high court को अपरोच नहीं कर सकते अगर दो साल से कम सजा होगी तो उनकी सदस्तिता बरकराइब कोच लेकर मैं कोट फैसला देता है तब भी उन पर क्वेश्चिन मागने करता और क्या फैसला देगा ये भी करने की शमता जैराम रमेश और सुप्रियाश शिनेट वगरा की होती है मेरी नहीं होती पर मैं सिव कहूंगा कि आज की तारीक में जैसे ही उनकी कन्विक्शन हुई लिली थॉमस के आदार पर वो दिस्कॉलिफाइड थे उसको केवल फेट अकॉंपलाई की तरह आज स्पीकर के ऑफिस से वो जारी हुआ है वो दिस्कॉलिफाइड है एक वक्तवे से देना चाहूंगा अब उन्होंने ये मांग रखी थी तो अब गोल पोस्ट चेंज करके अपने इगो को इंस्टिउशन से बड़ा और परिवार को पॉरिमेंट से बड़ा कौन रख रहा है ये पूरी देश की जनता देख रही है और मैं इसे पूछना था तो यदि इतना ही ब्रश्ट है वो प्रोजेक्ट क्या उन्हें चेंसल के है प्रोजेक्ट मुद्ध अड़ानी का नहीं है मुद्ध इन चीजों का नहीं है राहुल गांदी ने जो विदेशी धर्ति पर भी एक वक्त विदिया कि वो हस्तक्षेप चाते हैं भारत में वो भी अस्विकार्य बयान था उसके लि कर celebration पर उत्रें उनको पताना चाहिए जनता को कि हमने ऐसा बयान OBC समाज के विशे में दिया है और हमें गर्व है इस बयान पर